दोस्तों, RRR के Story को लेकर हुआ है काफी दिलचस्प खुलासा और बात कर ली जाए तो इसकी स्टोरी कॉन्सेप्ट में Ajay Devgn साहब होंगे इस film की जान। जानेंगे इस पूरे मामले को इस वीडियो में, तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं ROUND WORLD NEWS। जी आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस film की कहानी की शुरुआत वहां से होती है जहां पर एक ट्राइबल की लड़की को, जहां एक उनकी बेटी को उठाकर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट होती है वो अपने साथ ले जाती है। वहीं इस film की कहानी में जूनियर NTR को एक ट्राइबल बताया जाता है, एक आदिवासी बताया जाता है, जहां वो आदिवासी का किरदार करते हुए इस film में नजर आते हैं। वहीं बात कर ली जाए तो इस film में Ram Charan का किरदार एक पुलिस ऑफिसर का होता है। वहीं इस film की कहानी में दिखाया जाता है कि दोनों किस तरह से अंत अंत तक ब्रिटिश गवर्नमेंट के लोगों से लड़ते हैं। और बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि इस film की कहानी में जहां SS Rajamouli साहब ने हाल ही में यह भी खुलासा किया है कि इस film के, जी हां, जूनियर NTR और Ram Charan दोनों ही इस film के जहां पर हीरो का किरदार कर रहे हैं, वहीं वो इस film के विलन भी हैं। या सीधे और साफ लफ्जों में कहा जाए तो इस film के विलन भी वही हैं और हीरो भी वही हैं, जिसको लेकर काफी बड़ी मीडिया आउटलेट ने इस बात का खुलासा किया है, जिस स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। वहीं बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि इस film को लेकर यह बात भी बताई गई है कि इसमें जो Ajay Devgn साहब का किरदार है उसमें फ्लैशबैक सीन दिखाया जाएगा, यानी कि उनकी पास्ट की कहानी होने वाली है। जी हाँ, Ajay Devgn साहब का इस film में पास्ट की कहानी होने वाली है, फ्लैशबैक सीन होगा जो कि तकरीबन 10 से 12 मिनट का हो सकता है। जी हाँ, इसको लेकर काफी बड़ी मीडिया आउटलेट ने खुलासा किया है जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जी हाँ, मीडिया आउटलेट का यह कहना है कि SS Rajamouli साहब ने ये बात रिवील की है कि तकरीबन 10 से 12 मिनट का Ajay Devgn साहब का कहानी होगा इस film के भीतर, जो कि पास्ट की सीन दिखाई जाएगी, फ्लैशबैक में दिखाई जाएगी। वहीं अगर आपको बता दें कि इस film की कहानी को लेकर जहां इतनी सारी दिलचस्प चीजें सामने आई हैं, वहीं आपको बता दें कि इस film का प्रमोशन भी काफी जोरों शोरों से किया जा रहा है। यहां तक कि आपको बता दें कि SS Rajamouli साहब ने अपना मास्टरमाइंड लगाते हुए जी हाँ हिंदी के और बात कर ली जाए तो बॉलीवुड इंडस्ट्री के बेताज बादशाह सलमान भाईजान को स्पेशल चीफ गेस्ट के तौर पर इनवाइट किया था। जी हां, प्री रिलीज इवेंट में, जी हां, RRR के प्री रिलीज इवेंट में, क्योंकि SS Rajamouli साहब जानते हैं कि अगर सलमान भाईजान अगर इस film का प्रमोशन करते हैं तो इस film को काफी जबरदस्त रिस्पॉन्स मिलेगी, जी हां, बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी। और आपको बता दें कि इस film का प्रमोशन सलमान भाईजान ने कर भी दिया था और स्पेशल चीफ गेस्ट के तौर पर इस film के प्री रिलीज इवेंट को अटेंड भी किया था। वहीं अगर बात करें तो वहीं पर फैन जोन में या जितने भी फैंस हैं, हैदराबाद से बहुत सारे फैंस जो हैं वो विजिट करने आए थे, इस मेगा प्री रिलीज इवेंट को अटेंड करने आए थे, जिसको लेकर कई बड़ी मीडिया आउटलेट ने खुलासा किया है, जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जी हाँ, और आपको बता दें कि इस film का प्रमोशन भारत में ही नहीं बल्कि यूएसए में भी हो रहा है। जी हाँ, यूएसए के काफी बड़ी बड़ी जगहों पर हो रहा है, जिसकी तस्वीरें आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जिस तरह का ट्रिमेंडस रिस्पॉन्स इस film को लेकर देखा जा रहा है, इसके मुताबिक ये film अल्टीमेट ब्लॉकबस्टर ही होने वाली है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है इस film को लेकर, आपको क्या लगता है ये film बॉक्स ऑफिस पर कितना तक कलेक्शन कर पाएगी? नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर दीजिए। मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में, जो कि होगा आपके लिए काफी खास।